नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. धरने पर बैठे पीटीआई अध्यापकों के समर्थन में आई कांग्रेस। पूर्व सीपीएस प्रहलाद सिंह गिलाखेड़ा ने धरना स्थल पर पहुंचकर किया समर्थन। सरकार इन अध्यापकों के बारे में करे सहानुभूतिपूर्वक विचार। सरकार की मंशा साफ हो और इनको भी किया जा सकता है समायोजित। सरकार विधानसभा में अध्यादेश लाकर इन्हें बेरोजगार होने से बचाए। भाजपा सरकार में बढ़ा है क्राइम। सरकार में शामिल विधायक और मंत्री भी सरेआम करते हैं अधिकारियों की सुनते भी नहीं। Pal Pal फतेहाबाद से राजेश भांबू की विशेष रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के बाद प्रदेश में हटाए गए पीटीआई अध्यापकों के बारे में सरकार सहानुभूति पूर्वक विचार करे। सरकार सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों के अनुसार उन्हें एक और चांस दे और उन्हें समायोजित करे। लघु सचिवालय के बाहर धरने पर बैठे पीटीआई अध्यापकों के समर्थन में पहुंचे पूर्व सीपीएस प्रहलाद सिंह गिलाखेड़ा ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि अगर सरकार की मंशा साफ हो तो उन्नीस सौ से अधिक इन पीटीआई अध्यापकों को बेरोजगार होने से बचा सकती है। उन्होंने इससे पूर्व की सरकारों से सोलह सौ पुलिसकर्मियों को समायोजित किया। एमआईटीसी विभाग के खत्म होने के बाद कर्मचारियों और अधिकारियों को समायोजित भी किया गया। उसी प्रकार विधानसभा में एक अध्यादेश लाकर के इन्हें भी रोज बेरोजगार होने से बचाया जा सकता है। वहीं उन्होंने प्रदेश में बिगड़ती कानून व्यवस्था के बारे में बोलते हुए कहा है कि जिस प्रदेश में सरकार में शामिल उनके मंत्री और विधायक भी सरेआम यह करें, उन्हें यह कोई नहीं सुनता, यानी कोई भी अधिकारी या कर्मचारी उनकी नहीं सुनता। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि वहां पर अफसरशाही इतनी हावी होगी। उन्होंने कहा कि यहाँ पर अफसरशाही हावी होगी, वही क्रप्शन और क्राइम में इजाफा होगा। वहीं सोनाली फोगाट की गिरफ्तारी और जमानत पर उन्होंने टिप्पणी से इनकार करते हुए कहा कि मामला कोर्ट में विचाराधीन है, इसलिए वे इस पर कोई टिपपणी नहीं करना चाहते। आप देख रहे हैं Pal Pal की एक खास रिपोर्ट।
मुर्दाबाद। तो साथियों, कि हम शिक्षक वर्ग हैं और शिक्षक वर्ग जो है क्रिमिनल्स के नाम पर भी हमारा ध्यान भटकाया था, सब कुछ हुआ, फिर भी हमारा समाज इस चौकीदार पे विश्वास करते हुए बनाने के लिए छोड़ के गए थे, उनके भी सपने थे। आज ये बात करते हैं, सुनते हैं, हमें हैरानी होती है।
क्या आश्वासन दिया गया है?
देखो, ये हमारे पीटीआई उन्नीस सौ तिरासी, ये सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में इनको हटा दिया गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था उसमें यह था कि लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद पाँच महीने के अंदर दोबारा इनकी परीक्षा लेके इनको सबको एक मौका और देना चाहिए और उसके बाद में जो है आप भर्ती इनकी दोबारा करो, ये फैसला दिया। लेकिन लॉकडाउन तो हटा ही नहीं, उससे पहले सरकार ने इनको रिलीव कर दिया, तो ये जाती है। इसलिए आज मैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से इनका समर्थन करने के लिए आया हूँ और सरकार से ये बेनती करने के लिए आया हूँ कि दस साल हो गए इनको लगे हुए, अब इनमें बहुत से लोग हैं, अगर दोबारा परीक्षा भी होती है तो उसमें ये बैठ नहीं पाएंगे, ओवर एज हो गए। बहुत सी ऐसी हमारी बहनें हैं जो विधवा होगी इसके बाद में, जो टीचर थी उनकी डेथ होगी, वो विधवा होगी, उनके परिवार को पालने वाला कोई नहीं है। तो एक सहानुभूति के तौर पे सरकार को सोच के एक अध्यादेश ला के कोई कानून बना के ये जो हमारे उन्नीस सौ तिरासी बहन भाई निकले इनको किसी तरीके से री एडजस्ट करने का काम सरकार करे, ये हम सरकार से कहना चाहते हैं। इसलिए
सरकार सरकार अपना पल्ला झाड़ रही है अभी, माननीय कोर्ट का यह फैसला है, इसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती, तो कहाँ तक जायज मानते हैं इस चीज़ को?
मैं ये मानता हूँ, मैंने तो पहले अपने भाषण में कहा सुप्रीम कोर्ट ने किया, लेकिन सरकार अगर चाहे तो सरकार कर सकती है। पहले भी सरकार ने किए, सोलह सौ सिपाही निकाले थे, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, उसके बाद में उन सोलह सौ सिपाहियों को एडजस्ट किया। एम I T से कर्मचारी निकाले गए थे, उनको री एडजस्ट किया। तो सरकार की अगर नीयत साफ हो तो सरकार कर सकती है। इसलिए मैं ये मैं मैं कोई सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ नहीं बोलता। सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन लिया, अपने तथ्यों के आधार पर लिया होगा, उसका हम कोई चैलेंज नहीं करते। आदरणीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कोई चैलेंज नहीं है, लेकिन फैसला आने के बाद में उसका आगे रास्ता निकालना सरकार का काम है। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, अगर सरकार की नीयत साफ हो तो ये उन्नीस सौ तिरासी घर जो आज उजड़े हैं, सरकार इनको बसा सकती है। और हम सरकार से यही कहना चाहते हैं कि इस मामले के अंदर कोई अध्यादेश लेके आए, कांग्रेस पार्टी विधानसभा के अंदर उनकी सपोर्ट करेगी, ये कहना है हमारा।
तो कांग्रेस में लगातार कानून व्यवस्था बिगड़ती जा रही है। फतेहाबाद की बात की जाए तो सरेआम घटनाएं हो रही हैं, दुकानदार पीड़ित हैं बदमाशों से, पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही, तो कानून व्यवस्था।
देखो, कानून व्यवस्था के जहां तक संबंध है, ये तो बार बार मेरे कहने की बात नहीं, यहाँ पर ग्रीवेंसेस कमेटी की मीटिंग होती है, उसमें हमारे सरकार के जो विधायक हैं वो विधायक अपने मुंह से खुद मानते हैं, तो अब इसमें मेरे कहने की तो कोई बात नहीं रहेगी। अब ग्रीवेंसेस कमेटी की मीटिंग में हेड करते हैं हमारे मंत्री, जो भी मंत्री इंचार्ज होते हैं, और वो रिप्रेजेंट करते हैं चीफ मिनिस्टर साहब को, और उनकी मौजूदगी में अगर लोकल सरकार की पार्टी के खुद के विधायक अगर ये माने कि हमारी कोई सुनता नहीं, करप्शन चरम सीमा के ऊपर है, अफसर हमारी सुनते नहीं है, अफसर जो ना सुनेंगे तो करप्शन भी बढ़ेगी और क्राइम भी बढ़ेगा, तो ये तो उनकी खुद की विपता है। तो अब इसमें मैं इसमें क्या सवाल करूं, आप ये बात तो उनसे पूछो और खुद आप समझो।